हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होप कि आप सभी बहुत बढ़िया हैं, ठीक है, स्वस्थ हैं। और आज के ब्लॉग में हम लोग जाने वाले हैं हमारे बगीचे, जो कि हमारे घर से एक डेढ़ किलोमीटर की डिस्टेंस पे है, बट वो पैदल डिस्टेंस है। अगर आप गाड़ी से जाते हो तो दो रूट है, बाया नगर और बाया लरांगकेलो। बाया लरांगकेलो जो है, जो नगर रूट है उसी को टच करता है, बट वो शॉर्टकट है, थोड़ा ख़राब रोड है, मतलब गांव का रोड है, बट हमारे खेत वगैरह जाने के लिए एकदम परफेक्ट है। ये जो टेंपल मैं आप सभी को दिखा रही हूँ ये है लरा महादेव, जो शिव जी का टेंपल है। तो हम पहुँच चुके हैं लरा और वहाँ पे हमने अपना पेट्रोल वगैरह फिल कर लिया। तो अब हम जा रहे हैं हमारे खेत की तरफ। तो ये है लरांग केलो, जो मेन लरांग केलो का स्टेशन है वो है। वहाँ से ऊपर को जाएंगे, ये आपको थोड़ा सा व्यू दिखेगा। ये जो जहाँ से धुंध दिख रही है आप सभी को, यहाँ पे एक्चुअली में हमें जाना है। ये है हमारा बरानी ग्रां। बेसिकली हम लोग वहीं से हैं, बट हम शिफ्ट हो चुके हैं। जो हमारा विलेज है हिरनी, वहाँ पे हम आ बसे हैं। तो ये दिख रहा है मेरी मासी का घर, ये जो छत वाला, ग्रे छत वाला घर है, ये मेरी मासी का घर है। बट अभी हम रुक नहीं सकते, तो हम लोग जा रहे हैं। तो ये यहाँ से जो ये आपको मैं दिखाना जो चाहती थी वो हमारी जाना सेरी थी। जाना सेरी मतलब ये जो पूरा आपको एरिया दिख रहा है ये सारा सेब का बगीचे हैं। तो इसमें जाना सेरी मतलब इसमें होते हैं जो सारे जाना के लोग, सारे जनियाड़ बोलते हैं, एक कैटेगरी होती है। तो हम लोग सारे उसी में आते हैं। तो सब लोगों के खेत यहाँ पे है, तो हमारे रोपे भी इसी वैली में है। तो अब हम पहुँच चुके हैं हमारे खेत के स्टेशन पे। तो हम जा रहे हैं थोड़ा सा पैदल चलने को है, बिल्कुल थोड़ा सा। तो ये थोड़े खड्डे खड्डे बीच में दिख रहे थे, ये न्यू प्लांटेशन के लिए खड्डे बना के रखे हैं। जैसे दूसरी तरफ दिख रहा है, ये आपको सामने जैसे पेड़ लगा दिया है। तो अब हम पहुंच चुके हैं हमारे बगीचे के नज़दीक। ये जो है हमारे एक भैया है, उनका खेत है, उन्होंने प्रूनिंग वगैरह की थी, वो मैं आपको दिखा रही थी। तो ये जो सामने वाले मेरे पापा पहुंच चुके हैं, तो ये हम अपने बगीचे पहुंच चुके हैं। तो हमें करना क्या था एक्चुअली, वैसे तो हम देख रेख के लिए आए थे कि बगीचा वगैरह कैसा है, क्योंकि हम जो है इसे यहाँ के एक हम, हमारे भैया हैं तो उनको ही दिया है कि वही यहाँ पे बीजते हैं, सारा साफ़ सफाई वगैरह वही करते हैं यहाँ पे। हम लोग कम शम आते हैं क्योंकि दूर है तो इतना आना जाना नहीं होता है। तो बस हम बगीचे में के लिए आते हैं पेड़ों की देख रेख के लिए, बाकी खेत का जो भी काम, सब्जी लगाना हो, कुछ भी करना हो, वो खुद ही करते हैं इस हमारे खेत की देख रेख। तो ये जो पेड़ मैं आप सभी को दिखा रही हूँ ये है गाला का पेड़, जो एप्पल गाला variety होते हैं ना, बहुत मीठा सेब होता है, न्यू variety है। तो इसकी जो पहचान होती है ये होती है, जैसे ये रिंग्स दिख रहे हैं ना आपको, बर्ड्स बर्ड्स, ये जो मैं हाथ से आपको दिखा रही हूँ, ये है गाला variety की, गाला जो पेड़ की पहचान है कि ये गाला का पेड़ होता है। तो ये हमने किसी पेड़ में, ये दूसरे पेड़ था, गाला नहीं था, इसमें ब्लाइटॉक्स लगाई है, sky blue, sky sky blue जो दिख रहा है आपको, ये ब्लाइटॉक्स है। ब्लाइटॉक्स से होता क्या है कि जो कंकर वगैरह, जो कुछ बीमारी होती है पेड़ों की, वो नहीं लगती है। जैसे आप पेड़ कटिंग करते हैं या फिर कहीं कुछ बीमारी हो जाए तो फिर उसको साफ़ करके ये ब्लाइटॉक्स लगाया जाता है। एक तरह की इसकी दवाई, पेड़ों की दवाई है ये। तो मेरा भाई जो कर रहा है, मेरा भाई कर रहा है।
ये चूने की स्प्रे कर रहा है। चूने की स्प्रे से होता क्या है कि जैसे थोड़ा थोड़ा फंगस थोड़ी थोड़ी धूल वगैरह, जैसे कुछ ग्रीन ग्रीन होता है, जिसे एल्गी बोल सकते हैं, फंगस बोल सकते हैं, जो पेड़ों में लगता है तो वो नहीं लगता। उससे क्या है कि पेड़ ख़राब हो जाते हैं तो इसलिए चूने की स्प्रे करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं थोड़ा आपको एरिया दिखा रही थी, ये जो सामने का खेत दिख रहा है हमें, ये मेरे चाचू का है। मतलब सारा लैंड हमारा ही है मतलब मेरे दादू का, जो हम सभी के अब बंटवारे में आ चुका है तो साथ वाला चाचू का था, ये हमारा खेत है। तो मुझे कहा भैया ने कि थोड़ा एक तार का टुकड़ा ढूंढ के लेके आ तो मैं तार तोड़ने गई। तो तार से हमें करना क्या था तो वो मैं आपको बाद में बताऊँगी। ये मेरे पापा थोड़े प्रूनिंग वगैरह कर रहे थे। यहाँ से जो नीचे तक का एरिया है, ये हमारा ही है, हमारा बगीचा, पूरा प्लॉट हमने तैयार कर लिया है लगभग। तो अब मैं जा रही हूँ नीचे भाई के पास। भाई मुझे बताने वाला है कि यहाँ पे एक पेड़ है जिस जिसमें जैसे सुई लगी, सूड़ी सूड़ी सुई बोलते हैं, वो लगी होती है। जैसे आपको मैं अपनी लैंग्वेज में बताऊँ तो जैसे कोई इंसेक्ट होता है, वो पेड़ की जो जड़ें होता है, उसको खा के बिल्कुल ख़राब कर देता है। जैसे पेड़ को नीचे से जहाँ उसका मेन बेस होता है पेड़ की ग्रोथ का, उसको खा के ख़राब कर देता है, जिससे कि पेड़ ग्रो नहीं कर पाता है तो कुछ ही साल बाद वो ख़राब हो जाएगा, पेड़ सूख जाएगा। तो ये मेरा भैया दिखा रहा है, जो कि ये मैं तार खुद ही लेके आई थी। ये मुझे भैया बता रहा है कि कैसे लगी होती है। भैया ने मुझे एक काम दे दिया था कि इस तार को तू घुसा ले इस पर जहाँ जहाँ भी तेरे को छेद दिख रहे हैं वहाँ तक जितना अंदर तक घुसेगा, अंदर जो वो इंसेक्ट बैठा होगा ना, सुई ऐसे मोटे मोटे होते हैं। अभी मेरे पास इमेज नहीं है क्योंकि मेरे को दिखा भी नहीं, तो मैं आपको कभी और दिखाऊंगी। तो वो होता है कि इस तार से उसको हम जितना उसको पोक करेंगे तो उसको मर जाएगा। ये मैं आपको दिखा रही हूँ, जैसे ये छोटे छोटे जो दाने हैं ना, जो वो इंसेक्ट है, जब वो अपना घोंसला बना रहा था, जैसे उसने छेद बनाया तो उससे जैसे थोड़ा थोड़ा ये बाहर को निकाल दिया, लकड़ी का बारूद जैसा अपना उसने अंदर घोंसला बना दिया। जैसे जो मैं तार डाल रही थी उससे क्या होता है कि वो उसको जितना हम पोक करेंगे पोक करेंगे उसको चुभेगा तो वो मर जाएगी। तो उसको हम प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करते हैं, जब हम पूरा उसको वो अंदर तक छेद उसको मार देंगे ना, काफ़ी ज़्यादा देर तक उसको यही करना है, तो उसको मार देने के बाद क्या करना है, कॉटन से हमें ब्लाइटॉक्स लगाना है। ब्लाइटॉक्स जो दवाई होती है एक, कोई भी आपको इंसेक्टिसाइड के जो दुकानें होती है, जो ये स्प्रे स्प्रू की दवाई दवाइयाँ की जो दुकान होती है, जहाँ पे भी स्प्रे खाद वगैरह का मटेरियल मिलता है, वहाँ पे अवेलेबल मिलेगा। ब्लाइटॉक्स अब हमको क्या करना है कि कॉटन से अंदर तक डालना है ताकि वो नेक्स्ट पेड़ भी ख़राब ना हो, नेक्स्ट टाइम सुई भी ना लगे उसमें। तो ये मेरा भैया जो है, जो ये किंग रॉड की किंग रॉड की प्रूनिंग कर रहा है, शायद किंग रॉड नहीं है वो वो रॉयल था, रॉयल का पेड़ जो जिसमें
किंग रॉच
कैसे पहचानेंगे इसको?
अभी प्रूनिंग कर रहा था, जिसमें अभी भैया प्रूनिंग कर रहा है, ये है हमारा किंग रॉड का पेड़।
ये हमने यहाँ पर कलम की है। एक दो तीन चार और
तो भैया बता रहा है कि इसमें हमने कलमें लगाई है। तो किंग रॉड का पेड़ क्या होता है कि जैसे आ, कोई भी जैसे
किंग रॉट
King rock
आपका एप्पल प्लांट होता है ठीक है जो सेब के ट्रीज़ होते हैं रॉयल का वगैरह उनमें ग्रीन सेब निकलता है।
anybody interesting to
तो इसमें क्या होता है जब वो बिल्कुल छोटा होता है ना जैसे कि फूल के बाद थोड़ा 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 करके वो सेब ग्रो करता है वो बचपन से ही उसका लाल होता है।
ये हमने कम से कम पहले सिक्स ईयर पहले ग्राफ्टिंग किया था। किंग रॉक
वो हरा कभी नहीं होता वो डायरेक्ट लाल लाल होता है। इसमें भैया ने समझाया भी है बट मैंने थोड़ा एक्सप्लेन कर दिया जो जो मैंने मेरे को पता था।
क्या डिफरेंस आया उस टाइम से और अब में?
पहले सेब हरा होता था
तो ये भैया थोड़ा न्यू टेक्निक से अपना प्रूनिंग वगैरह बता रहा था मुझे कि इससे क्या होता है कि इधर उधर की जो टहनियाँ काट के है ना फ़ायदा क्या होता है कि जो मेन ब्रांच होती है ना उसको सारी ग्रोथ मिलती है सारी जो ताकत बोले जो भी बोले जैसे जो भी हम मटेरियल दे रहे हैं उनको वो एक ही ग्रोथ लगेगी तो वो एक ही टहना ग्रो करेगा।
अब ये लाल है।
तो पापा थोड़ी प्रूनिंग कर रहे थे जो भाई को बिल्कुल पसंद नहीं है भाई और पापा थोड़ा लड़ रहे थे कि ऐसे प्रूनिंग नहीं करनी है एक अपनी साइड से कर रहा था दूसरा अपनी साइड से कर रहा था। चलो खैर छोड़ो बस ये था हमारे खेत का थोड़ा सा टूर। तो उसके बाद हम जाने वाले हैं घर। एक्चुअली हम घर नहीं जाएँगे हम दूसरी तरफ़ जाएँगे। मैं सामने पहाड़ी आपको दिखाने वाली हूँ अभी थोड़ी देर में। ये जो मैं आपको पेड़ दिखा रही हूँ बहुत बड़ा सा ये है हंड्रेड ईयर से भी ज़्यादा हो चुके हैं। जैसे मेरे पापा के दादाजी थे उनसे भी पहले का पेड़ है। मतलब इसमें जो पहले के पुराने पेड़ होते थे ना उसमें पचास पचास साठ साठ कभी तो सौ सौ मतलब इतने क्रेटें निकलती थी सेब की। बट अभी तो छोटे छोटे प्लांट्स हैं उनमें तो कम कम निकलती है बट जो हमारे पुराने पेड़ हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा की क्रेटें निकलती थी। तो ये मैं दिखा रही हूँ दूर से दिख रहा था बट मैं क्लोज से दिखा नहीं सकती थी काफ़ी दूर था कि मतलब मौसम के पहले ही जो पलम के पेड़ है उसमें फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो गया है। तो ये मेरे भैया एक जिन जो हमारी जो खेत है उनकी देख रेख करते हैं वो नीचे अपनी भेड़ें चरा रहे थे। तो भैया और मैंने किया थोड़ा रेस्ट। अब मैं दिखा रही हूँ जो सामने आपको पहाड़ी दिख रही है जो मैं थोड़ा सा जूम करके भी दिखाऊँगी। तो यहाँ पे हम एक्चुअली में जाने वाले हैं। सोचो एकदम अपोजिट बीच में नाला है, नदी कह सकते हैं आप लोग अगर आपको समझना है नाला, तो वहाँ हम जाने वाले हैं। ये परे से जो जितना भी ये हमारा जो मैंने जूम करके दिखाया है ये आ, मुझे आ, याद नहीं आ रहा कौन सा एरिया है बट ये दूसरी तरफ़ फोजल वैली है जो मैं जूम करके दिखा रही हूँ बट दिख नहीं रहा है थोड़ा सा धुंधला दिख रहा है। तो आ, खेत के बारे में बाद में बताते हैं। ये मैं आपको दिखा रही थी कि पेड़ों की मेहंदी बचपन में क्या होता था कि हम पेड़ों से मेहंदी निकालते थे तो थोड़ा हल्का हल्का कलर देता था। तो ये हमारे देवदार के पेड़ हैं और ये भैया और मैं थोड़ा आगे तक जा रहे थे, पापा पीछे गप्पे मारने बैठ गए थे, किसी रिलेटिव के साथ मिल गए थे।
अपनी कैंपर है।
तो वहाँ गप्पे मारने बैठे, हमने थोड़ा टाइम पास किया, थोड़ा वीडियो वीडियो शूट किया।
काटी दी बूटी है।
तो ये है देवदार का ही पेड़, मुझे मैं थोड़ा कंफ्यूज हो चुकी थी। तो ये सारा एरिया जो है देवदार के पेड़ का है, काफ़ी जंगल है यहाँ पे। बहुत सारा वास्ट एरिया फैला है यहाँ पे मतलब पीछे को आपको जंगल ही जंगल मिलेंगे। तो ये था कि देवदार के पेड़ से कोन निकलता है, जिसमें कि मैं निकाल के दिखा रही थी कि नेचुरल रेजिन जो है, जैसे थोड़ा सा गोंद जैसा रेजिन होता है तो ये दिखा रही थी मैं आपको गोंद जो आप, जैसे हमारे टाइम जब हम बच्चे थे, हम ये अपने किसी भी चीज़ को जैसे पेज कॉपी का कुछ होता था तो हम चिपकाने में इनको यूज़ करते थे। तो इससे क्या होता है कि आग भी जल ज़्यादा जल्दी आपको जैसे माचिस की तिल्ली आपने जला दी और जैसे इस, इसमें थोड़ा सा लगा दी ये एकदम से आग पकड़ता है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ ये होता है आ, इनको बोलते हैं पठार की छोटे छोटे कोन्स होते हैं। मेरे को एक्चुअल नेम नहीं पठावड़ी हाँ पठावड़ी बोलते हैं इनको। तो जो पठावड़ी होती है इसमें से निकलता है येलो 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 मतलब जो आपने देखा होगा ना कि जो सितंबर और अक्टूबर टाइम में जो देखो पोलन की जो आपने होली देखी होगी, थोड़े टाइम पहले भी देखी होगी जब सितंबर अक्टूबर का टाइम होता है, देवदार के पेड़ से आपको येलो येलो सा धूल दिखती है। ये होती है वो, अभी ये मतलब ख़त्म हो चुका है, इसमें से नहीं निकलेगा, थोड़ा सा मेरे को मिल गया था तो मैंने आपको दिखा दिया, इसमें से वो पोलन निकलता है। उसको हम शादी ब्याह या पूजा वगैरह में हमारे पहाड़ी रिवाज से तो हम लोग उसमें पूजा, शादी सब चीज़ में यूज़ करते हैं। तो अब हम जा रहे हैं, जो मैंने दूसरी तरफ़ आपको पहाड़ी दिखाई थी, वहाँ जाने वाले हैं हम, क्योंकि हमें लानी है वहाँ पे जापानी की कलम्स, क्योंकि हमारी हमारी जो है नर्सरी है तो हमारी जो नर्सरी में होता है कि एप्पल ट्रीज़ होते हैं, गाला के ट्रीज़ है, और जैसे किंग रॉट और मेरे को याद नहीं आ रहा, जेड वन और टीरेक्स गाला, ये सब चीज़ें काफ़ी variety है। मैं ज़्यादा खेत नहीं जाती तो मेरे को इतना याद नहीं है, बट मेरे को जो जो याद आ रहा था वो मैं आपको बता रही हूँ। तो हमारे पास सारी नर्सरी अवेलेबल होती है। अगर आप सभी को हमारे वहाँ से कभी ट्रीज़ ख़रीदने हो तो आप कुल्लू आके हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैं आपको दिखा रही थी जो पलम प्लम जो है मौसम से पहले ही खिल चुके थे, फ्लावरिंग पहले ही स्टार्ट हो चुकी थी। जैसे होता था कि पहले जैसे बसंत आता था, बसंत जो पंचमी आती थी उसके बाद फूल वगैरह खिलते थे। इस बार बर्फ़ वगैरह कुछ नहीं आया, मौसम एकदम सूखा है तो फ्लावरिंग वगैरह पहले ही होगी कि गर्मी पहले ही आ गई। तो मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा सा पहले यहाँ पे दिखाया था एक पत्थर, आप बैक करके देख सकते हैं, जिसमें कि अलगी लगी हुई थी जो कि मेहंदी होती है। जो पेड़ों की मेहंदी होती है ना और ये पत्थरों की मेहंदी होती है, इसमें फ़र्क क्या होता है कि पत्थरों वाली ज़्यादा गहरी लगती है और जो पेड़ वाली होती है थोड़ा कम गहरी लगती है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं उनमें, सेम ही चीज़ें हैं दोनों। तो अब हम पहुँच चुके हैं, बहुत गंदा सा रूट था तो मैं वीडियो नहीं बना पाई वहाँ पे। तो अब हम पहुँच चुके हैं वहाँ पे जहाँ से हमको प्लम की कलमें ले जानी है, प्लम की सॉरी ये जापानी की कलम कलमें ले जानी है।
तो ये हमें दिख रहे हैं शॉर, ये कैंची जिससे कि हम लोग प्रूनिंग करते हैं। ये ओपन कैसे होती है ये मैं आपको दिखा रही हूँ और क्लोज़ कैसे होती है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो हम पहुँच चुके, मेरे पापा तो बहुत नीचे पहुँच चुके हैं, मैं आराम आराम से, बहुत ही सीधा था ये ना रूट, तो मैं काफ़ी टाइम लगाया वहाँ पहुँचते पहुँचते। तो ये मैंने जो इकट्ठा किया है, मैंने जापानी जो परसिमन बोलते हैं उसकी ब्रांचेज नहीं है ये, इसको बोलते हैं तौलड़ू हमारी भाषा में।
के भन्छ this is तलडा
जैसे झाड़ू, जैसे कभी शादी ब्याह होते हैं, जैसे हम घर के बाहर की जगह जो होती है हमारे गार्डन्स वगैरह, पत्ते वगैरह जो भी होते हैं उनको साफ़ करने में, ये खेत वगैरह जो होते हैं उनको साफ़ करने में ये काफ़ी हेल्प करता है, तो हम इसको तौलड़ू बोलते हैं। तो अब हम जा रहे हैं नाले नाले से, ये थोड़ा न्यू रोड था, पापा हमको दिखा रहे थे, थोड़ा जंगली सा एरिया था, कांटे काफ़ी थे क्योंकि नाले के बिल्कुल नज़दीक था। इसको बोलते हैं हम बेखली, इसको जो है बहुत पवित्र माना जाता है, जैसे कोई नेगेटिव चीज़ें नहीं आती इसके आसपास। इसको बोलते हैं रुआड़, जो ये जगह है, ये दिख रहा है ना आपको पत्थर थोड़ा आगे को है, थोड़ा सा बैठने के लिए।
नानी रहने वाला जुत्ता नानी वाला बना हुआ गाड़ी।
रुआड़ क्या होता था पहले, जैसे बारिश आती थी, बर्फ़ वगैरह आती थी, वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। ये जो मैं बता रही हूँ इसको बोलते हैं, जैसे ये देवदार का पेड़ किसी ने काट दिया था, अब क्या करना, लोग काट देते हैं पेड़ वगैरह जो कि अच्छा नहीं है हमारे एनवायरनमेंट के लिए, बट काट देते हैं तो क्या कर सकते हैं। इसको बोलते हैं शौली हमारी भाषा में। जो ये है कि इसमें होता है कि ऑयल काफ़ी ज़्यादा होता है, ये आग जलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। पहले ज़माने में तो शौलियाँ ही लेके आते थे, जैसे हमारे दादू होते थे कि भेड़ें चराने जाते थे तो कहीं ये चीज़ें मिल जाती थी तो शौली घर लेके आते थे, तो आग जलाने के लिए काफ़ी हेल्प होता था। ये मैं तोड़ रही हूँ आरू की एक स्टिक, जिसे कि पहले हम लोग दातुन किया करते थे, तो मुझे मिल गई थी, तो मैंने सोचा फिर से दातुन कर लेती हूँ। मैं आपको थोड़ा सा पहले बता रही थी कि रुआड़ रुआड़ में क्या होता था कि पहले बारिश वगैरह आती थी तो भेड़ बकरियाँ वगैरह मतलब कहीं छिपने के लिए जगह नहीं मिलती थी, कहीं थोड़ा सा मतलब कि रहने के लिए जगह, ताकि बारिश ख़त्म होने के बाद वो फिर से चरने वगैरह निकल जाए। तो उस जगह पे लोग स्टे करते थे, जैसे फुआल होते हैं, गद्दी बोलते हैं उनको, वो स्टे करते थे, भेड़ें भी वहीं पे स्टे करती थी जब तक बारिश ना रुके। हालाँकि अगर एक दो दिन तक ना रुके वो वहीं पे स्टे करते थे। तो ये है वाटर टैंक जहाँ से हम लोगों को नीचे को पानी सप्लाई होता है। तो ये रूट था, थोड़ा सा हम रोड में पहुँचने ही वाले हैं, तो मैं काफ़ी थक चुकी थी, तो मेरी सांस भी फूल गई थी काफ़ी ज़्यादा, बट अब हम ऑलमोस्ट पहुँच ही गए थे। ये मेरा भैया है, ऊपर मेरा वेट कर रहा है, पापा आगे चले गए थे। ये हम ऑलमोस्ट पहुँच गए हमारे रोड। तो यहीं से मैं आपको पहले वीडियो बना के दिखा रही थी, जो हम भाई और मैं मस्ती वगैरह फ़ोटो वगैरह क्लिक कर रहे थे, यहीं पे बैठ के कर रहे थे। तो ये दिखा रही हूँ मैं, ये सारा रूट मैं आपको जो दिखा रही हूँ, यहाँ से हम गए, दूसरी तरफ से आए और यहाँ पे आके पहुँचे। ये जो प्लांट दिखा रही थी, जंगली पौधा है जिसको हम बारन बोलते हैं हमारी देसी लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज में।
तो अब हम गाड़ी में बैठ चुके हैं तो बीच में रास्ते में हमें दिख रहा था कि ये नाशपाती के पेड़ है जो सारा दिख रहा है आपको। ये भी काफ़ी मतलब पचास सौ साल पहले की नाशपाती हैं जिसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नाशपाती निकलती है। तो ये बीच में से मैं थोड़ा थोड़ा आपको रूट दिखा रही थी। एक्चुअली में जो हमारा जो ये रूट है गाँव का, जो वो जाना रोड है ना, naggar टू जाना रोड, यही वो है। जाना टू naggar रोड के बीच में नशाला गांव आता है, वहीं से हम डायरेक्ट नीचे को जाते हैं शॉर्टकट, वहीं से जैसे नशाला से हम डायरेक्ट लरांग केलो पहुंचते हैं। तो हम नशाला से काफ़ी नीचे आ चुके हैं। तो ये हमारा लरांग केलो फिर से आ गया। हम यहाँ से देख रहे थे कि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो ये क्यों बढ़ गया है ये हमें पता नहीं था। तो एक्चुअली हुआ क्या था, जो हमें बाद में पता चला, जो ये पहाड़ी दिख रही है सामने, इस घर के बिल्कुल सामने, यहाँ पे रायसन के थोड़ा सा आगे पड़ता है दुआड़ा गांव। तो दुआड़ा में एक पहाड़ी जैसे लैंडस्लाइड वगैरह हो गया, तो सारा जो रोड बंद हो चुका था, तो सारी गाड़ियाँ हमारे रोड के तरफ से ही आ रहे थे। तो ये हम पहुँच चुके हैं घर। ये तो ये जो आपको घर दिख रहा है ये है मेरा घर। तो पापा निकल तो चुके थे गेट निकालने के लिए, बट गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा थी कि वो जा नहीं पा रहे थे। तो ये था हमारे आज का orchard टूर, जिसमें मैंने काफ़ी चीज़ें आपको बताई, काफ़ी नई चीज़ें, और जैसे पेड़ों के बारे में बताया, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, पेड़ों को कैसे कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं हम उन चीज़ों को, कैसे हम पेड़ों को पहचान सकते हैं ये कौन सा पेड़ है, सेबों की वैरायटीज़ मैं ऑब्वियसली बोल रही हूँ। तो आज के ब्लॉग के लिए बस इतना ही। होप कि आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी हो, तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं आप सभी से न्यू वीडियो के साथ। Thank you, have a nice day.